हेलो एवरीवन, राधे राधे आप सभी को। स्वागत है आप सभी का आज की क्लास में। तो एजीपी हम लोग देख रहे थे ugc net का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हिंदी का, जो पिछले वर्षों परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो ये june 2012 का पेपर है, जिसमें 75 प्रश्न पूछे गए थे। तो चलिए हम इसको देखेंगे। पहला प्रश्न है आपके सामने कि ब्रज भाषा का विकास किससे हुआ? तो ब्रज भाषा का विकास हुआ था शौरसेनी अपभ्रंश से। किससे हुआ? शौरसेनी अपभ्रंश से। शौरसेनी अपभ्रंश से पांच बोलियां निकली थी, ब्रजभाषा, हरियाणवी, खड़ी बोली, कन्नौजी तथा बुंदेली। तो ये आपको ध्यान देना है। दूसरा प्रश्न है कि अपभ्रंश की उत्तरकालीन अवस्था का नाम है। तो अपभ्रंश की उत्तरकालीन अवस्था का नाम अवहट्ठ है। क्या है? अपभ्रंश की उत्तरकालीन अवस्था का नाम अवहट्ठ है। डी ऑप्शन हमारा राइट है। तीसरा प्रश्न पूछा है कि अपभ्रंश में कुल कितने स्वर थे? तो अपभ्रंश में कुल आठ स्वर थे। ठीक, ये आपको ध्यान देना है। अपभ्रंश में कितने स्वर थे? आठ स्वर थे। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। फिर चौथा पूछा गया है, मगही किस हिंदी प्रदेश की बोली है? तो आपको पता है कि मगही, मैथिली, भोजपुरी ये सब बिहार की बोलियां हैं। कहाँ की? बिहार की। मागधी अपभ्रंश से ये विकसित हैं। तो मगही किस प्रदेश की बोली है? बिहार की। पांचवा प्रश्न है आपसे कि भाषाओं के पारिवारिक वर्गीकरण का आधार है क्या है? तो भाषाओं के पारिवारिक वर्गीकरण का आधार इतिहास है। भाषाओं के पारिवारिक वर्गीकरण में विश्व की भाषाओं को परिवारों में बांटा जाता है, जिसका मुख्य आधार इतिहासबद्ध होता है। अगला प्रश्न है छः नंबर का कि पुष्पदंत किस शताब्दी के कवि थे? तो पुष्पदंत ये अपभ्रंश के प्रमुख कवि हैं और ये दसवीं शताब्दी के कवि थे। स्वयंभू आठवीं के थे, पुष्पदंत दसवीं के थे। तो ये आपको ध्यान देना है कि पुष्पदंत दसवीं शताब्दी के कवि हैं। महापुराण, कुमार चरियु, जसहर चरियु इनकी रचनाएं हैं। सात नंबर में पूछा गया है, दोहा कोश किसकी रचना है? तो दोहा कोश सरहपा की रचना है, जिसके संपादक प्रबोध चंद बागची हैं। तो दोहा कोश किसकी रचना है? सरहपा की है, ये ध्यान देना है।
अगला है प्रश्न आठ नंबर का। आठ नंबर में पूछा गया है, एक पंक्ति है, काव्य की रीति सीखी, सुकबिन सो देखी सुनी, बहुलोक की बातें। काव्य की रीति सीखी, सुकविन सो देखी सुनी, बहुलोक की बातें पंक्ति किसकी है? ये भिखारी दास की पंक्ति है। काव्य निर्णय इनकी प्रसिद्ध रचना है और इनकी ये पंक्ति है भिखारी दास की। फिर पद्माकर का दिया है, फागु की भीड़ अभीरन में गही गोविंद ले गई भीतर गोरी। फिर मतिराम का दिया है कि कुंदन को रंग फीके लगे झलके अति अंग निचार गुराई। फिर केशवदास का दिया है कि यद्यपि सुजात सुलक्षणी सुवरन सरस सुवृत। अब आते हैं नौ नंबर पे। नौ नंबर में एक पंक्ति दी गई है, बहुत अच्छी पंक्ति है और ये महत्वपूर्ण भी है। पंक्ति है, हरिरस पिया जानिए, जे कबहू ना जाए खुमार। पंक्ति किसकी है? हरिरस पिया जानिए, जे कबहू ना जाए खुमार। तो ये पंक्ति है कबीरदास की। हरिरस पिया जानिए, जे कबहू ना जाए खुमार किसकी पंक्ति है? कबीर की है। आगे आते हैं दस नंबर पे। दस नंबर में पूछा है कि देव की रचना कौन सी है? तो काव्य निर्णय तो भिखारी दास की है, श्रृंगार निर्णय भी भिखारी दास का है, रसराज मतिराम का है और बचा आपका भावविलास। भावविलास देव कवि की रचना है। किसकी है? देव की। काव्य निर्णय का समय हम देख सकते हैं सत्रह सौ छियालीस है, रसराज का सोलह सौ तैंतीस से तिरालीस के बीच है, श्रृंगार निर्णय सत्रह सौ पचास में है, भावविलास सोलह सौ निन्यानवे में है। अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर का, साहित्य लहरी के रचनाकार कौन हैं? तो साहित्य लहरी के रचनाकार सूरदास हैं। कौन है? सूरदास। बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। अब आते हैं बारह नंबर पे। बारह नंबर में पूछा गया है कि अष्टछाप की स्थापना किसने की? तो अष्टछाप की स्थापना की थी विट्ठलनाथ ने पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। विट्ठलनाथ वल्लभाचार्य के पुत्र थे। तेरह नंबर में पूछा गया है कि सखी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो सखी संप्रदाय के संस्थापक स्वामी हरिदास थे। सखी संप्रदाय के संस्थापक स्वामी हरिदास। और राधा वल्लभ के हित हरिवंश हैं, ब्रह्म संप्रदाय के मध्वाचार्य हैं और पुष्टि मार्ग के वल्लभाचार्य हैं। अगला प्रश्न है चौदह नंबर का।
चलिए हाँ, चौदह नंबर पे आते हैं हम। चौदह नंबर का प्रश्न है कि गोस्वामी तुलसीदास की अंतिम रचना कौन सी है? तो तुलसीदास की अंतिम रचना हनुमान बाहुक माना जाता है। ये अंतिम समय में जब उनको भुजाओं में असहाय पीड़ा हो गई थी तो उसी को मुक्ति पाने के लिए इन्होंने इस रचना की थी और हनुमान बाहुक कवितावली में संकलित है। तो तुलसीदास की अंतिम रचना हनुमान बाहुक है। पंद्रह नंबर का प्रश्न है कि मृगावती किसकी रचना है? 1503 ईस्वी में लिखी गई है और मृगावती के रचनाकार कुतुबन हैं। कौन है? कुतुबन। चित्रावली 1613 में लिखी गई है, इसके रचनाकार उस्मान हैं। मधुमालती 1545 में है, इसके रचनाकार मंझन हैं। पद्मावत 1540 में है और इसके रचनाकार जायसी हैं। अगला है प्रश्न 16 नंबर का। 16 नंबर में दिया है कि निम्नलिखित काव्योक्तियाँ तुलसी की किस रचना से हैं? मतलब ये पंक्ति जो दी गई है तुलसीदास की किस रचना से है? श्रुति सम्मत हरिभक्ति पथ संजुत विरति विवेक। श्रुति सम्मत हरिभक्ति पथ संजुत विरति विवेक, तो ये तुलसीदास के रामचरित मानस से है। किससे है? रामचरित मानस से। फिर एक पंक्ति है कवितावली से, राम को रूप निहारत जानकी कंकन के नग की परछाई। फिर है जाके प्रिय न रहे वैदेही विनय पत्रिका से। फिर है जो हो मातु मते महम हवै हो, ये गीतावली से है। अगला है सत्रह नंबर का। सत्रह नंबर में पूछा है कि शब्द शक्ति के विषय में ये कथन किसका है? अभिधा उत्तम काव्य है, मध्य लक्षणाहीन, अधम व्यंजना रस विरस, उलटी कहत नवीन। तो शब्द शक्ति के विषय में जो ये काव्य है देव कवि का है। किसका है? देव का। अठारह नंबर में आपसे पूछा गया है, अठारह नंबर का प्रश्न है कि कौन सा मतिराम का ग्रंथ नहीं है? रसराज, रसविलास, ललित ललाम, छंदसार। तो रसविलास मतिराम का ग्रंथ नहीं है, ये देव का है। किसका है रसविलास? देव का है। बाकी रसराज हो गया, ये मतिराम का है, स्वतंत्र रूप से लिखा गया ग्रंथ है। ललित ललाम अलंकार सौंदर्य का ग्रंथ है मतिराम का, और छंदसार भी मतिराम का ही है। चलिए उन्नीस नंबर पे आते हैं। उन्नीस नंबर में पूछा है कि निम्न में से कौन रीति मुक्त कवि नहीं है?
बोधा ठाकुर पद्माकर आलम। तो आपको पता है कि पद्माकर रीतिबद्ध में आते हैं, ये रीति मुक्त कवि नहीं है। बाकी पांच रीति मुक्त कवि हैं घनानंद आलम, बोधा ठाकुर, द्विजदेव। अगला प्रश्न है आपसे 20 नंबर का। 20 नंबर में पूछा गया है कि चंडी चरित्र किसकी रचना है? तो चंडी चरित्र एक सिख गुरु थे, गुरु गोविंद सिंह, उन्हीं की रचना है चंडी चरित्र। खालसा पंथ के प्रवर्तक भी थे ये। तो चंडी चरित्र किसकी रचना है? गुरु गोविंद सिंह की। 21 नंबर में एक पंक्ति दी गई है और बताना है ये पंक्ति किसकी है। पंक्ति है, ज्यों ज्यों बसे जात दूरी दूरी प्रिय प्राण मूरी। ज्यों ज्यों बसे जात दूरी दूरी प्रिय प्राण मूरी, त्यों त्यों धसे जात मन मुकुर हमारे मैं। तो भ्रमर गीत प्रसंग से संबंधित ये पंक्ति किसकी है? तो ये जगन्नाथ दास रत्नाकर की है। ज्यों ज्यों बसे जात दूरी दूरी प्रिय प्राण मूरी पंक्ति किसकी है? रत्नाकर की है। आगे आते हैं 22 नंबर में। 22 नंबर में पूछा गया है किस गद्य कृति का निर्माण फोर्ट विलियम कॉलेज में हुआ था? भाषा योग वशिष्ठ का, भाषा पद्म पुराण का, नाचिकेतोपाख्यान का कि दृष्टांत सागर का? तो नासिकेतोपाख्यान ये गद्य कृति है, इसका निर्माण फोर्ट विलियम कॉलेज में हुआ था और फोर्ट विलियम कॉलेज में लल्लू लाल और सदल मिश्र की नियुक्ति हुई थी और वहीं पे लल्लू लाल ने प्रेम सागर लिखा और सदल मिश्र ने नासिकेतोपाख्यान की रचना की। चलिए, और भाषा योग वशिष्ठी राम प्रसाद निरंजनी की ग्रंथ है और पद्म पुराण दौलत राम का है। अगला है प्रश्न 23 नंबर का। 23 नंबर में पूछा है कि निस्सहाय हिंदू उपन्यास के लेखक हैं। तो 1890 में ये लिखा गया है, गोवध समस्या का वर्णन है और निस्सहाय हिंदू उपन्यास राधा कृष्ण दास का है। 24 नंबर में आते हैं। 24 नंबर में दिया है कौन सा नाटक श्रीनिवास दास का नहीं है? रणधीर प्रेम मोहिनी, तप्ता संवरण, संयोगिता स्वयंवर, महारानी पद्मावती। तो महारानी पद्मावती नाटक श्रीनिवास दास का नहीं है, ये राधा कृष्ण दास का है। किसका है? राधा कृष्ण दास का। 25 नंबर में पूछा गया है कि लक्ष्मण सिंह ने अभिज्ञान शकुंतलम का अनुवाद कब किया? अठारह ईस्वी में किया था इन्होंने अभिज्ञान शाकुंतलम का अनुवाद, ये ध्यान देना है, ठीक। और रघुवंशम का 1878 में किया था और मेघदूत का अठारह में किया था। तो लक्ष्मण सिंह ने अभिज्ञान शाकुंतलम का अनुवाद कब किया? अठारह ईस्वी में।
छब्बीस नंबर में पूछा गया है कि कौन सा निम्न में से भारतेंदु का कौन सा नाटक प्रबोध चंद्रोदय की प्रतीकात्मक शैली से प्रभावित है? तो भारतेंदु का नाटक भारत दुर्दशा, ये भारत दुर्दशा जो नाटक है ये प्रबोध चंद्रोदय की प्रतीकात्मक शैली से प्रभावित है। तो भारतेंदु का कौन सा नाटक प्रबोध चंद्रोदय की प्रतीकात्मक शैली से प्रभावित है? तो भारत दुर्दशा 1880 में लिखा गया नाट्य रासक है यह। सत्ताईस नंबर में पूछा गया है कि बालकृष्ण भट्ट किसके संपादन कर्म से जुड़े थे? तो बालकृष्ण भट्ट हिंदी प्रदीप पत्रिका के संपादक थे। 1877 में निकलती थी प्रयाग से, ये मासिक पत्रिका है। तो हमारा 27 का डी बिल्कुल सही हो जाएगा। ब्राह्मण पत्रिका प्रताप नारायण मिश्र की है तिरासी में, सरस्वती उन्नीस ईस्वी में श्याम सुंदर दास की है, कविवचन सुधा अठारह सौ अड़सठ में भारतेंदु का है और हिंदी प्रदीप सतहत्तर में बालकृष्ण भट्ट का। अट्ठाईस नंबर में पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी रचना कृष्ण कथा पे आधारित नहीं है? नहीं बताना है यहाँ पे कि कौन सी रचना कृष्ण कथा पे आधारित नहीं है। प्रिय प्रवास, अग्निलीख, भ्रमरदूत, अंधायुग। तो प्रिय प्रवास तो है, भ्रमरदूत भी है, अंधा युग भी है, लेकिन अग्निलीख जो है ये सीता परित्याग पे आधारित है। भारत भूषण अग्रवाल की रचना है अग्निलीख और ये सीता परित्याग पे है, तो ये आपको ध्यान देना है। उनतीस नंबर में पूछा गया है शिवशंभू के चिट्ठे, शिवशंभू के चिट्ठे निबंध किसका है? तो ये व्यंग निबंध है बाल मुकुंद गुप्त का। लॉर्ड कर्जन की नीतियों पे ये व्यंग किए थे, तो शिवशंभू के चिट्ठे निबंध बाल मुकुंद गुप्त का है। अगला है प्रश्न आपसे तीस नंबर का। तीस नंबर में पूछा गया है कि जो घनीभूत पीड़ा थी मस्तक में स्मृति सी छाई, दुर्दिन में आंसू बनकर वह आज बरसने आई। ये पंक्ति किस कवि की है? तो ये पंक्ति आंसू से जयशंकर प्रसाद की है। किसकी है? जयशंकर प्रसाद की है, आंसू से। चलिए, और आपको इसमें अलंकार बताना है, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? जो घनीभूत पीड़ा थी मस्तक में स्मृति सी छाई। चलिए अगला प्रश्न है हमारा इकतीस नंबर का। इकतीस नंबर में पूछा गया है कि धिक धाय तुम यो अनाहूत, धो दिया श्रेष्ठ कुल धर्म दूत, राम के नहीं काम के सूत कहलाए। तो ये पंक्तियों का संबंध किस रचना से है? धिक धाय तुम यो अनाहूत। तो ये पंक्तियाँ निराला जी की हैं और तुलसीदास रचना से ली गई हैं। तुलसीदास उन्नीस सौ अड़तीस में निराला ने लिखा था, उनका काव्य है। तो धिक धाय तुम यो अनाहुत तुलसीदास से है। अगला है, ये परिभाषा एक है कि कविता दो शब्दों की नीरवता में रहती है। ये किसका कथन है कि कविता दो शब्दों की नीरवता में रहती है? तो ये कथन है अज्ञेय जी का। किसका है? अज्ञेय का। आगे आते हैं तैंतीस नंबर पे। तैंतीस नंबर में पूछा गया है अनंत देवी प्रसाद के किस नाटक की पात्र है? तो अनंत देवी स्कंदगुप्त नाटक की पात्र है और ये नाटक 1928 में प्रसाद जी ने लिखा था। राज्यश्री 1915 में लिखा था इन्होंने और सुरमा इसकी पात्र है। ध्रुव श्यामनी 1933 में लिखा था इन्होंने और कोमा मंदाकिनी ध्रुव श्यामनी इसकी पात्र हैं। विशाख 1921 में इन्होंने लिखा था, चंद्रलेखा इसकी पात्र है। चौंतीस नंबर में पूछा गया है कि कौन सा खंड काव्य राम नरेश त्रिपाठी का नहीं है? तो मिलन तो है, पथिक भी है और स्वप्न भी है, पर नहुस नहीं है। नहुस किसका है? ये मैथिली शरण गुप्त का काव्य है। ठीक, मिलन पथिक स्वप्न ये राम नरेश त्रिपाठी का है, पर नहुस राम नरेश त्रिपाठी का नहीं है। अगला है पैंतीस नंबर में कि मुन्नी मोबाइल किसका उपन्यास है? तो मुन्नी मोबाइल उपन्यास है प्रदीप सौरभ का। किसका है? प्रदीप सौरभ ने लिखा है मुन्नी मोबाइल। और केवल मोबाइल भी किसी का उपन्यास है, तो आपको बताना है कि केवल मोबाइल किसका उपन्यास है। ठीक, चलिए आगे आते हैं। यहाँ पे दिया है मैं बोरिशा इल्ला महुआ माजी का, मृत्युगंध जीवनगंध रीता शुक्ला का, मुर्दही आत्मकथा तुलसी राम का। छत्तीस नंबर में पूछा गया है पिंजरे में मैना, पिंजरे में मैना किसकी आत्मकथा है? आ, तो ये आत्मकथा है चंद्र किरण सोन रिक्शा का। चंद्र किरण सोन रिक्शा ने लिखा है पिंजरे में मैना।
अगला प्रश्न है सैंतीस नंबर का। सैंतीस नंबर में एक कथन दिया हुआ है। कथन है कि मंगल का विधान करने वाले दो भाव हैं। मंगल का विधान करने वाले दो भाव हैं। ये किसका कथन है? तो ये कथन है रामचंद्र शुक्ल जी का। शुक्ल जी ने लिखा है कि मंगल का विधान करने वाले दो भाव हैं। अब आते हैं अड़तीस नंबर में। अड़तीस नंबर में दिया है कि आलोचना का विषय कवि नहीं कविता है। आलोचना का विषय कवि नहीं कविता है, किसने कहा है? तो ये कहा है टी एस इलियट ने। इलियट ने कहा है कि आलोचना का विषय कवि नहीं कविता है। और इलियट ने यह भी कहा है कि आलोचना का मूल तत्व है अच्छी कविता के चयन की और बुरी कविता के त्याग की क्षमता। फिर इलियट ने कहा है कि काव्य श्रेष्ठ मनोरंजन है, तो ये सब इलियट के कथन है। उनतालीस नंबर में दिया हुआ है कि सत्वोद्रेक खंड स्वप्रकाशानंद चिन्मय वेदांत स्पर्श शून्यो ब्रह्मास्वाद सरोहर लोकोत्तर चमत्कार प्राण कैश्चित प्रामातृभि स्वाकारवद भिन्नत्वेनाय मास्वाद्यते रसः। रस के विषय में यह स्थापना किस आचार्य की है? तो ये विश्वनाथ की है और इसको हम पकड़ेंगे ब्रह्मास्वाद सरोवर से या सत्वोद्रेक से। ठीक, इन दोनों शब्दों से हम पकड़ सकते हैं कि विश्वनाथ की ये पंक्ति है। फिर अगला प्रश्न है चालीस नंबर का। चालीस नंबर में पूछा है कि कौन सा नाटक कालिदास के चरित्र से संबंधित नहीं है? कालिदास के चरित्र से संबंधित नाटक नहीं है। आठवां सर्ग, तो आठवां सर्ग तो बिल्कुल है, कालिदास पे लिखा है सुरेंद्र वर्मा ने। कंधे पे बैठा था सांप मीराकांत का, ये भी है कालिदास पे। और आषाढ़ का एक दिन भी कालिदास पे आधारित है, शकुंतल अरे मल्लिका और कालिदास की कहानी है। लेकिन शकुंतला की अंगूठी है, ये जो है सुरेंद्र वर्मा का ही नाटक है, लेकिन इसमें कालिदास का चित्रण नहीं है। इसमें शकुंतला तथा दुष्यंत का चित्रण दिखाया गया है। शकुंतला की अंगूठी में किसका चित्रण है? शकुंतला तथा दुष्यंत का। अगला है प्रश्न आपसे इकतालीस नंबर का। इकतालीस नंबर में पूछा गया है कि निम्नलिखित साहित्यिक वादों का सही अनुक्रम बताइए। साहित्यिक वादों का, तो सबसे पहले आपका छायावाद आएगा, छायावाद के बाद प्रगतिवाद आएगा, प्रगतिवाद के बाद प्रयोगवाद आएगा और प्रयोगवाद के बाद आएगा प्रपद्यवाद। तो छायावाद का शुरुआत 1918 से, प्रगतिवाद का 1936 से, प्रयोगवाद का 1943 से और प्रपद्यवाद का 1956 से।
अगला है बयालीस नंबर का। बयालीस नंबर में पूछा है कि जीवन काल की दृष्टि से कवियों का क्रम बताइए। सूरदास हैं, केशवदास हैं, रत्नाकर हैं, सोहनलाल द्विवेदी हैं। तो हमारा सी ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि सबसे पहले सूरदास आएंगे, सूरदास के बाद केशव आएंगे, केशव के बाद रत्नाकर आएंगे और रत्नाकर के बाद आएंगे सोहनलाल द्विवेदी जी। ठीक, तो हमारा सी ऑप्शन सही हो जाएगा। सूरदास का जन्म 1478 में हुआ था, केशवदास का 1555 में, रत्नाकर का अठारह में हुआ था और सोहनलाल द्विवेदी का 1906 में। रत्नाकर का कब हुआ था? अठारह में और सोहनलाल द्विवेदी का 1906 में। चलिए अगला है प्रश्न तिरालीस नंबर का। तिरालीस नंबर में पूछा है कि रचना काल की दृष्टि से कृतियों का सही क्रम क्या है। ये आदिकालीन गद्य की कृतियाँ दी गई हैं, तो रचना काल की दृष्टि से इनका क्रम बताना है। तो हमने एक ट्रिक के माध्यम से इनका क्रम याद किया था क्योंकि बार बार ये पेपर में पूछा जाता है। तो हमने याद किया था कुरा उक्ति वर्ण। कुरा, कु से कुवलय माला कथा, रा से राउलवेल, उक्ति से उक्ति व्यक्ति प्रकरण और वर्ण से वर्ण रत्नाकर। ए ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। और डेट भी हम देख सकते हैं, तो कुवलय माला कथा का उद्योतन सूरी है सात सौ अठहत्तर ईस्वी यहाँ दिया गया है। राउलवेल दसवीं शताब्दी में है, उक्ति व्यक्ति प्रकरण बारहवीं में है और वर्ण रत्नाकर चौदहवीं में है। तो कुवलय माला आठवीं शताब्दी, राउलवेल दसवीं, उक्ति व्यक्ति प्रकरण बारहवीं और वर्ण रत्नाकर चौदहवीं में। अगला है प्रश्न चौवालीस नंबर का। चौवालीस नंबर में रचना काल की दृष्टि से काव्य कृतियों का सही क्रम बताना है। तो यहाँ पे साकेत है, प्रिय प्रवास है, तुलसीदास है और कृष्णायन है। तो सबसे पहले प्रिय प्रवास आएगा 1914 में। प्रिय प्रवास कब आएगा? 1914 में हरिऔध का। फिर आएगा साकेत 1931 में, गुप्त जी का है। फिर निराला का आएगा तुलसीदास 1938 में। फिर कृष्णायन है द्वारिका प्रसाद मिश्र का उन्नीस सौ तिरालीस में। तो प्रिय प्रवास, साकेत, तुलसीदास और कृष्णायन। आगे आते हैं 45 नंबर पे। 45 नंबर में दिया है कि रचना काल के आधार पे दिनकर की कृतियों का सही क्रम बताइए। दिनकर की कृतियों का सही क्रम।
क्या होगा? तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा सी। सबसे पहले मिट्टी की ओर आएगा इनका निबंध है, फिर आएगा संस्कृति के चार अध्याय, इस पे साहित्य अकादमी भी मिला है इनको। फिर आएगा व्हाट पीपल, फिर आएगा दिनकर की डायरी। सबसे पहले मिट्टी की ओर, फिर संस्कृति के चार अध्याय, फिर व्हाट पीपल, फिर दिनकर की डायरी। मिट्टी की ओर की समय है उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी, संस्कृति के चार अध्याय का समय है उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी, व्हाट पीपल का समय है उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी और दिनकर की डायरी है उन्नीस सौ तिहत्तर में। चलिए आगे आते हैं छियालीस नंबर में। छियालीस नंबर में उपन्यासों का क्रम बताना है। तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा बी। सबसे पहले आएगा विराटा की पद्मिनी वृंदावन लाल वर्मा का, फिर आएगा चित्रलेखा भगवती चरण वर्मा का, फिर आएगा बूंद और समुद्र अमृतलाल नागर का, फिर आएगा सुहाग के नूपुर अमृतलाल नागर का। तो यहाँ पे डेट देख लेते हैं हम उसका। विराटा की पद्मिनी है उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। कब है? उन्नीस सौ उनतीस में। चित्रलेखा है उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। चित्रलेखा कब है? उन्नीस सौ चौंतीस में। बूंद और समुद्र है उन्नीस सौ छप्पन में। अमृतलाल नागर का है, कब है? तो उन्नीस सौ छप्पन में है। सुहाग के नूपुर है उन्नीस सौ साठ में। तो ये ध्यान देना है। विराटा की पद्मिनी उन्नीस सौ उनतीस में, चित्रलेखा उन्नीस सौ चौंतीस में, बूंद और समुद्र उन्नीस सौ छप्पन में और सुहाग के नूपुर उन्नीस सौ साठ में। अगला है सैंतालीस नंबर का कि रचना काल की दृष्टि से प्रेमचंद के उपन्यासों का सही क्रम बताइए। तो गबन है, गोदान है, सेवा सदन है, रंगभूमि है। तो सबसे पहले इनका सेवा सदन आएगा उन्नीस सौ अट्ठारह में, फिर रंगभूमि आएगा उन्नीस सौ पच्चीस में, फिर गबन आएगा उन्नीस सौ इकतीस में, फिर गोदान आएगा उन्नीस सौ छत्तीस में। तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही है हमारा। अब आते हैं फोर्टी एट। फोर्टी एट नंबर में कहानियों का सही क्रम पूछा है। बड़े भाई साहब है, वापसी है, डेफोडिल जल रहे हैं, पाल गोमरा का स्कूटर। तो सबसे पहले आएगी बड़े भाई साहब प्रेमचंद की कहानी है और ये है उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में। बड़े भाई साहब प्रेमचंद की कहानी है उन्नीस सौ इकतीस में। फिर वापसी है उषा प्रियंवदा का उन्नीस सौ साठ में। फिर डेफोडिल जल रहे हैं उन्नीस सौ अठहत्तर में मृदुला गर्ग का है। फिर उन्नीस सौ संतानवे में पाल गोमरा का स्कूटर है। तो सबसे पहले बड़े भाई साहब, फिर वापसी, फिर डेफोडिल जल रहे हैं, फिर पाल गोमरा का स्कूटर। अगला है प्रश्न आपसे उनचास नंबर का। उनचास नंबर में पूछा है कि रचना काल की दृष्टि से सुरेंद्र वर्मा के नाटकों का क्रम बताइए।
तो सुरेंद्र वर्मा के नाटकों का क्रम सबसे पहले आएगा द्रौपदी उन्नीस सौ बहत्तर में। द्रौपदी कब है? उन्नीस सौ बहत्तर में। फिर आएगा आठवां सर्ग उन्नीस सौ छिहत्तर में। फिर आएगा छोटे सैयद बड़े सैयद उन्नीस सौ बयासी में। फिर आएगा शकुंतला की अंगूठी उन्नीस सौ नब्बे में। तो द्रौपदी उन्नीस सौ बहत्तर में, आठवां सर्ग उन्नीस सौ छिहत्तर में, छोटे सैयद बड़े सैयद उन्नीस सौ बयासी में और शकुंतला की अंगूठी उन्नीस सौ नब्बे में। तो ये आपको ध्यान देना है, सी ऑप्शन राइट है। द्रौपदी बहत्तर में, आठवां सर्ग छिहत्तर में, छोटे सैयद बड़े सैयद बयासी में और शकुंतला की अंगूठी नब्बे में। पचास नंबर में भी पूछा है कि रचना काल की दृष्टि से निम्नलिखित कृतियों का सही क्रम बताइए। कुकुरमुत्ता है, दीपशिखा है, पल्लव है, कामायनी है। तो यहाँ पे हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। सबसे पहले आएगा पल्लव पंत जी का 1928 में लिखा गया है। फिर आएगा कामायनी प्रसाद की 1936 में। फिर दीपशिखा महादेवी वर्मा का 1942 में। फिर कुकुरमुत्ता 1942 में निराला का। तो डी ऑप्शन राइट है, हमारा सही है, पल्लव कामायनी दीपशिखा कुकुरमुत्ता। इक्यावन नंबर में पूछा है कि रचना काल के आधार पे अज्ञेय की रचनाओं का सही क्रम बताइए। अज्ञेय जी की रचनाएं दी गई हैं, उनका क्रम बताना है। तो यहाँ पे हो जाएगा सबसे पहले भग्नदूत आएगा, ठीक। भग्नदूत उनका प्रथम काव्य संग्रह है 1933 में। इसके बाद आएगा चिंत हरी घास पे क्षणभर उन्नीस सौ उनचास में। हरी घास पे क्षणभर कब है? उन्नीस सौ उनचास में। फिर है बावरा अहेरी उन्नीस सौ चौवन में। फिर है आंगन के पार द्वार उन्नीस सौ उनहत्तर में। तो सबसे पहले भग्नदूत तैंतीस में, हरी घास पर क्षणभर उन्नीस सौ उनचास में, बावरा अहेरी उन्नीस सौ चौवन में और आंगन के पार द्वार उन्नीस सौ उनहत्तर में। अब आते हैं फिफ्टी टू नंबर, बावन नंबर पे। बावन नंबर में जीवन काल की दृष्टि से निम्नलिखित रचनाकारों का सही क्रम बताना है। जीवन काल की दृष्टि से रचनाकारों का क्रम। तो श्रीधर पाठक हैं, मैथिली शरण गुप्त हैं, दिनकर हैं, अज्ञेय हैं। मैंने कहा था आप लोगों से कि सब कवियों का डेट ऑफ बर्थ याद कर लीजिए। देखिए प्रश्न जरूर पूछा है और आप हर पेपर में देखेंगे कि दो या तीन प्रश्न आया है। एक काव्य में क्रम पूछा है कवियों का और एक निबंध या नाटक में पूछा है। तो इसलिए आपको डेट ऑफ बर्थ याद रखना है, बहुत आसान होता है। इससे आपके दो प्रश्न तीन प्रश्न बच सकते हैं आसानी से। तो सबसे पहले श्रीधर पाठक आएंगे अठारह सौ उनसठ में, फिर आएंगे मैथिली शरण गुप्त अठारह सौ छियासी में, फिर दिनकर आएंगे उन्नीस सौ आठ में, फिर अज्ञेय आएंगे उन्नीस सौ ग्यारह में।
तिरपन नंबर में कविताओं का क्रम पूछा है। अंधेरे में है, असाध्य वीणा है, सरोज स्मृति है और पटकथा है। तो हमारा सबसे पहले आएगा सरोज स्मृति, 1935 में निराला की ये कविता है। फिर आएगा साध्य वीणा 1961 में अज्ञेय का। फिर अंधेरे में है 1964 में मुक्तिबोध का। फिर पटकथा है 1972 में धूमिल का। तो सरोज स्मृति 35 में है, असाध्य वीणा इकसठ में है, अंधेरे में चौंसठ में है और पटकथा बहत्तर में है। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। चौवन नंबर में पूछा है कि रचना काल की दृष्टि से कृतियों का सही क्रम बताइए। ये काव्य रचनाएं दी गई हैं। सतरंगे पंखों वाली है नागार्जुन का, युग की गंगा केदारनाथ अग्रवाल का, फूल नहीं रंग बोलते हैं केदारनाथ अग्रवाल का, मिट्टी की बारात शिवमंगल सिंह सुमन का। तो यहाँ पे सबसे पहले कौन आएगी? तो सबसे पहले आ जाएगी युग की गंगा केदारनाथ अग्रवाल की है उन्नीस सौ सैंतालीस में। फिर आएगा सतरंगे पंखों वाली उन्नीस सौ उनसठ में नागार्जुन का है। फिर आएगा फूल नहीं रंग बोलते हैं केदारनाथ अग्रवाल का उन्नीस सौ पैंसठ में। फिर मिट्टी की बारात शिवमंगल सिंह सुमन का उन्नीस सौ बहत्तर में। तो बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है यहाँ पे। अगला प्रश्न है पचपन नंबर का। पचपन नंबर में आपसे ब्राह्मी लिपि के विकास का अनुक्रम पूछा गया है। ब्राह्मी लिपि के विकास का क्रम बताना है। तो ब्राह्मी लिपि के विकास का क्रम हो जाएगा, सबसे पहले ब्राह्मी लिपि है, फिर गुप्त लिपि है, फिर कुटिल लिपि है, फिर देवनागरी लिपि है। तो ब्राह्मी लिपि से गुप्त लिपि निकली, गुप्त लिपि से कुटिल लिपि निकली और कुटिल लिपि से देवनागरी लिपि निकली। तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, ब्राह्मी लिपि, गुप्त लिपि, कुटिल लिपि और देवनागरी लिपि। अगला प्रश्न है छप्पन नंबर का। छप्पन नंबर में स्थापना दिया गया है, स्थापना दिया गया है कि बिंब में अर्थ की संभाव्यता निहित होती है। तो बिल्कुल सही दिया गया है कि बिंब में अर्थ की या प्रतीक की जो संभावना होती है वो निहित होती है। तर्क दिया गया है क्योंकि अर्थ हमेशा निश्चित होता है, तो ये गलत है, अर्थ हमेशा निश्चित नहीं होता है। तो हमारा स्थापना सही है और तर्क क्या है, गलत है। फिर संतावन नंबर में है, संतावन नंबर में स्थापना दिया गया है कि जिस प्रकार आत्मा की मुक्तावस्था ज्ञान दशा कहलाती है, उसी प्रकार हृदय की मुक्तावस्था रस दशा कहलाती है। तो स्थापना तो बिल्कुल सही लग रहा है। तर्क दिया है क्योंकि कविता में कवि हृदय लोक सामान्य की भूमि पे पहुंच जाता है। तो स्थापना और तर्क यहाँ पे दोनों बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा।
58 में आते हैं। 58 में स्थापना दिया गया है कि प्रेमचंद यथार्थवाद से आदर्शवाद को श्रेष्ठ समझते थे, और बिल्कुल सही है, उन्होंने यथार्थवाद से आदर्शवाद को श्रेष्ठ माना है। फिर तर्क दिया है क्योंकि आदर्शवाद उनके दृष्टि में संपूर्ण जीवन दृष्टि है, तो ये गलत है। ये क्या है? गलत है। अ, उनके जीवन में आदर्शवाद संपूर्ण जीवन दृष्टि नहीं है, उन्होंने यथार्थ को भी महत्व दिया है, लेकिन आदर्शवाद को ज़्यादा दिया है। तो हमारा स्थापना सही है, लेकिन तर्क क्या है? गलत है। प्रेमचंद प्रारंभ में आदर्शवाद को श्रेष्ठ मानते थे, लेकिन रचना के अंतिम दौर में आदर्श से यथार्थ की ओर बढ़ते हैं और आदर्शवाद ही प्रेमचंद की दृष्टि में संपूर्ण जीवन नहीं था। तो स्थापना सही है और तर्क गलत है। अगला है 59 का। 59 में स्थापना दी गई है, कला मात्र के लिए वही साहित्य हो सकता है जो विचार शून्य हो। क्या स्थापना है कि कला मात्र के लिए वही साहित्य हो सकता है जो विचार शून्य हो। और तर्क दिया गया है क्योंकि कला विचारों से पलायन है, तो दोनों गलत दिया गया है। क्या दिया गया है यहाँ पे? तर्क और स्थापना दोनों गलत है। ठीक, विचार भी एक कला है और कला विचार से पलायन नहीं करती बल्कि विचारों को सुरक्षित करती है। अगला है साठ नंबर का। साठ नंबर में स्थापना दी गई है कि कहानी छोटे मुंह बड़ी बात करती है, तो बिल्कुल ये तो सही लग रहा है स्थापना। फिर तर्क दिया गया है क्योंकि कहानी लघु जीवन खंड के माध्यम से एक संपूर्ण जीवन बोध या सत्य को प्रकाशित करती है। तो यहाँ पे तो मुझे स्थापना और तर्क दोनों सही लग रहा है। अब यहाँ पे आंसर देख सकते हैं हम लोग, तो बिल्कुल यहाँ पे स्थापना और तर्क हमारा दोनों सही है, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। इकसठ नंबर में आते हैं। इकसठ नंबर में स्थापना दिया गया है कि नाटक केवल चाक्षुष यज्ञ है और तर्क दिया गया है क्योंकि आधुनिक मान्यता है कि नाटक में दृश्य की तुलना में श्रव्य तत्व कम महत्वपूर्ण होता है। तो तर्क तो बिल्कुल गलत दिया है और स्थापना भी गलत दिया है। ठीक, नाटक के दो तत्व होते हैं, दृश्य और श्रव्य, और दोनों महत्वपूर्ण होते हैं। तो यहाँ पे गलत दिया गया है कि ना, नाटक केवल चाक्षुष यज्ञ है और नाटक में केवल श्रव्य का कम महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे स्थापना और तर्क दोनों गलत हो जा रहा है। अब आते हैं बासठ नंबर पे। बासठ नंबर पे स्थापना दी गई है कि साहित्य जनसमूह के हृदय का विकास है, तो बिल्कुल सही है ये तो।
तर्क दिया गया है क्योंकि साहित्य का लक्ष्य केवल मनुष्य का चरित्र निर्माण करना है, तो ये बिल्कुल गलत है, ठीक। और यहाँ पे केवल लग जाता है, वो कथन ऐसे भी गलत हो जाता है, तो ये हमारा गलत है। तो यहाँ पे स्थापना सही है लेकिन तर्क क्या है, गलत है। साहित्य का केवल एक ही लक्ष्य थोड़े ना है, मनुष्य के चरित्र का निर्माण करना, तो ये हमारा गलत हो जाएगा। अगला आते हैं तिरसठ नंबर पे। तिरसठ नंबर में स्थापना दी गई है कि काव्य आत्मा की संकलनात्मक अनुभूति है जिसका संबंध विश्लेषण विकल्प या विज्ञान से नहीं है। तो बिल्कुल काव्य आत्मा की संकलनात्मक अनुभूति है, प्रसाद जी ने कहा भी है। फिर तर्क दिया गया है क्योंकि विज्ञान का संबंध संवेदना से नहीं होता। बिल्कुल सही है, विज्ञान का संवेदना से कोई संबंध नहीं होता है। तो यहाँ पे स्थापना और तर्क दोनों सही दिया गया है। चौंसठ नंबर पे आते हैं। चौंसठ नंबर में स्थापना दी गई है कि संस्कृति के विकास के लिए मानसिक स्वतंत्रता अनिवार्य है। बिल्कुल सही है, जब व्यक्ति मानसिक रूप से स्वतंत्र होगा तो संस्कृति का विकास और भी अच्छे ढंग से होगा। और फिर तर्क दिया गया है क्योंकि संस्कृति एक मानसिक व्यापार है, तो बिल्कुल ये भी सही है। तर्क और स्थापना हमारा दोनों यहाँ पे सही हो जा रहा है। अगला है 65 नंबर का क्वेश्चन। 65 नंबर में स्थापना दी गई है कि स्त्री पैदा नहीं होती, बनाई जाती है। और दिया है अगला कि क्योंकि समाज उसे जन्म से वही संस्कार प्रदान करता है। तो यहाँ पे स्थापना और तर्क दोनों सही दिया गया है। आ, क्यों? क्योंकि लिंग के आधार पे स्त्री पैदा होती है, लेकिन कर्म, व्यवहार, संवेदना इत्यादि के आधार पे स्त्री बनाई जाती है और समाज जन्म से ही उसे वही संस्कार प्रदान करता है। तो यहाँ पे तर्क और स्थापना दोनों सही दी गई है। अगला है छाछठ नंबर का। छाछठ नंबर में पंक्ति दी गई है। पंक्ति क्या है? पंक्ति है शलभ में शाप में वर हूँ। शलभ में साप में वर हूँ किसकी पंक्ति है? ये महादेवी वर्मा की पंक्ति है। शलभ में साप में वर हूँ। दुख ही जीवन की कथा रही, ये निराला जी की पंक्ति है। वियोगी होगा पहला कवि, यह से उपजा होगा गान, ये पंत जी की है। जो बीत गई सो बात गई, हरिवंश राय बच्चन की है। तो सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही है। आगे आते हैं 67 नंबर पे। 67 नंबर में सूची एक में पात्र दिए गए हैं, सूची दो में नाटक का नाम दिया गया है। तो मिलान करना है कि कौन सा पात्र किस नाटक का है। तो पहला है मल्लिका। तो मल्लिका है आषाढ़ का एक दिन का, मोहन राकेश ने लिखा है उन्नीस सौ अंठावन में।
देवसेना है स्कंदगुप्त नाटक का, प्रसाद जी का है ये नाटक। शीलवती है सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक की पात्र है ये, और शर्मिष्ठा है देहांतर की पात्र। नंद किशोराचार्य का नाटक है देहांतर, उसी की पात्र है शर्मिष्ठा। और सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक सुरेंद्र वर्मा का नाटक है और इसकी पात्र है शीलवती। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पे, और हमने सही मिलान किया है। कोमल गांधार शंकर शेष का नाटक है, शकुनी पात्र है। अगला है 68 नंबर का। 68 नंबर में आंचलिक उपन्यासों को उनके लेखकों से मिलान करना है। दिया है रतिनाथ की चाची, किसका उपन्यास है? नागार्जुन का है। फिर है परती परिकथा, रेणु का है। कब तक पुकारू रांगेय राघव का है। पानी के प्राचीर रामदरस मिश्र का है। तो रतिनाथ की चाची नागार्जुन का, परती परिकथा रेणु का, कब तक पुकारू रांगेय राघव का, पानी के प्राचीर रामदरस मिश्र का। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है हमारा। ए का सेकंड, तो ए का सेकंड है, बी का फोर, बी का फोर बिल्कुल सही, तो हमारा डी सटीक है बिल्कुल। सी का फर्स्ट, सी का फर्स्ट भी है। चलिए आगे आते हैं 69 पे। 69 में पूछा गया है कि कवियों को उनकी कृतियों के साथ सुमेलित कीजिए। तो दिया गया है चिंतामणि, तो चिंतामणि की कृति कौन सी है? कवि कुल कल्पतरु है, तो ए का भी हो जाएगा पांचवा। फिर मतिराम का क्या है? तो मतिराम का वृत्त कौमुदी है। भूषण का छत्रसाल दशक है और बोधा का विरह वारिस है। तो बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगला है सत्तर नंबर का। सत्तर नंबर में आचार्यों को उनके सिद्धांतों के साथ सुमेलित करना है। तो वल्लभाचार्य का सिद्धांत क्या है? इनका सिद्धांत है शुद्धाद्वैतवाद। निम्बार्काचार्य का क्या है? इनका है द्वैताद्वैतवाद। रामानुजाचार्य का क्या है? इनका है विशिष्टाद्वैतवाद। और मध्वाचार्य का क्या है? इनका है द्वैतवाद। और अद्वैतवाद किसका है? तो ये शंकराचार्य का है। किसका है? शंकराचार्य का। तो हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा यहाँ पे। ठीक। अगला प्रश्न है इकहत्तर नंबर का। इकहत्तर नंबर में कृतियों को उनके कवियों के साथ मिलान करना है। चांदायन दिया गया है, तो चंदायन है मुल्ला दाऊद की। फिर है मृगावती, मृगावती है कुतुबन की। फिर है अखरावट, अखरावट है जायसी की, वर्णमाला के अक्षरों पे लिखी गई है ये। फिर है मधुमालती, तो मधुमालती मंझन की है। तो चंदायन है मुल्ला दाऊद की, ए का थ्री, तो हमारा डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ए का थ्री, बी का फर्स्ट, सी का फोर, डी का सेकेंड।
अब आते हैं बहत्तर नंबर पे। बहत्तर नंबर में दिया है कि कवियों को उनकी कृतियों के साथ मिलान कीजिए। स्वयंभू स्वयंभू की कृति कौन सी है? तो स्वयंभू ने लिखा है पौम चरियु। पुष्पदंत पुष्पदंत का है महापुराण। अब्दुल रहमान अब्दुल रहमान का है संदेश रासक। शबरपा शबरपा का है चर्यापद। तो स्वयंभू का पौमचर्यु, पुष्पदंत का महापुराण, अब्दुल रहमान का संदेश रासक और सबरपा का चर्यापद। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है हमारा। अब आते हैं तिहत्तर नंबर पे। तिहत्तर नंबर में पूछा गया है आपसे कि भाषा की उत्पत्ति के संबंध में निम्न सिद्धांतों को उनके प्रतिपादकों के साथ सुमेलित कीजिए। ये पाश्चात्य काव्यशास्त्र से प्रश्न है। तो धा, धातु सिद्धांत धातु सिद्धांत किसने दिया था? हेज ने दिया था। किसने दिया था? हेज ने। यो हे हो सिद्धांत किसने दिया था? ये दिया था न्वायर ने। इंगित सिद्धांत किसने दिया था? राय ने। और संपर्क सिद्धांत किसने दिया था? रेवेज ने। तो हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल सही है यहाँ पे। ठीक, चलिए अब आते हैं अगले प्रश्न पे। सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर में दिया है कि आचार्यों को उनके सिद्धांतों के साथ सुमेलित कीजिए। भट्ट लोल्लट हैं, तो भट्ट लोल्लट का सिद्धांत है उत्पत्तिवाद या आरोपवाद। फिर है शंकुक, शंकुक का सिद्धांत है अनुमितिवाद। फिर है भट्ट नायक, भट्ट नायक का सिद्धांत है भुक्तिवाद। फिर है अभिनवगुप्त, अभिनवगुप्त का सिद्धांत है अभिव्यक्तिवाद। तो 74 का हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। ए का भी, बी का फर्स्ट, तो बी बिल्कुल सही है। अब आते हैं 75 पे। 75 लास्ट क्वेश्चन है। 75 में दिया है कि पत्रिकाओं को उनके संपादकों के साथ मिलान कीजिए। तो पहला दिया गया है प्रतीक पत्रिका। प्रतीक किसकी पत्रिका है? अज्ञेय जी की है। फिर है विशाल भारत, विशाल भारत है बनारसी दास चतुर्वेदी की पत्रिका। फिर है करमवीर, करमवीर है माखनलाल चतुर्वेदी का और चांद है महादेवी वर्मा का। तो हमारा डी सही हो जाएगा। प्रतीक अज्ञेय का, विशाल भारत बनारसी दास चतुर्वेदी का और करमवीर माखनलाल चतुर्वेदी का और चांद महादेवी वर्मा का। तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और इस तरह से हमारा ये पेपर समाप्त हुआ। 75 क्वेश्चन इस पेपर में पूछे गए थे और बिल्कुल हमने अच्छे से पढ़ा। उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा। ठीक, ऐसे रिवीजन करना है, सुनते रहना है, थोड़ा डेट पे ज़्यादा फोकस करना है और कुछ क्वेश्चन भी जो टफ लगे उनको ध्यान देना है।
तो आज के क्लास में इतना ही। हमारा ये जो पेपर था june 2012 का, ये पेपर कंप्लीट हुआ। अगले क्लास में हम फिर आपसे शीघ्र ही मिलते हैं। आप सभी को क्लास देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।